Hey students, welcome back to my channel. So today I will teach you articles. तो फ्रेंड्स articles में क्या क्या आता है? a an the ठीक है, ये तीन हमारे बहुत ही कॉमन और फेमस articles बोले जाते हैं, a an the. तो आई होप आपको इनका डिफरेंस पता होगा, लेकिन इनकी जो माइनर डिफरेंसेस हैं वो कुछ लोगों को शायद नहीं पता है। ठीक है, तो चलिए मैं आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें क्लियर कर देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास होता है सबसे पहले ए, ठीक है, ए को कहाँ पे यूज़ करते हैं और एन को कहाँ, दोनों का फंक्शन जो है ना फ्रेंड्स सेम है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस क्या है कि जब हमारा नाउन जिसके बारे में आगे हमें ए और एन लगाना है वो अगर कॉन्सोनेंट है तो ए यूज़ करेंगे, और अगर वो वॉवल है तो हम एन यूज़ करेंगे, बस यही डिफरेंस है। ठीक है, तो थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। A is used in front of a singular countable noun which are not specific. ठीक है, यह स्पेसिफिक नहीं होता है, सिंगुलर होता है और काउंटेबल नाउन होता है, यानी कि हम उसको गिन सकते हैं, जैसे कि a pen, a cat, a spoon. तो इस तरीके से वो काउंटेबल भी नाउन हो गया और सिंगुलर भी हो गया, और आगे की वॉइस क्या है उसकी कॉन्सोनेंट, यानी कि वॉवल छोड़ के B C D F G ये सब जो होते हैं ये सब आते हैं उसके आगे। अब एन का भी सेम यही फॉर्मूला है, an is used in front of singular countable nouns which are not specific and we don't use an before uncountable और प्लूरल नाउन्स। ठीक है, तो जैसे कि नेम सजेस्ट करता है हमें एन यानी कि एक, उसको बोलता है एक, तो एक तो हम प्लूरल नाउन के आगे नहीं लगा सकते और ना ही अनकाउंटेबल नाउन्स के आगे लगा सकते हैं। And if the noun starts with the vowel sound A E I O U वाली जो साउंड होती है तब वहाँ पे यूज होगा एन। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है जो कि काफ़ी लोग मिस कर देते हैं, जैसे कि एन एप्पल, एन ऑरेंज और एन आर। फ्रेंड्स कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जहाँ पे फर्स्ट वर्ड साइलेंट होता है। ठीक है, तो जैसे कि एन आर बोलेंगे आप, क्योंकि वहाँ पे आर का एच जो होता है ना, एच साइलेंट होता है, वो मैं आगे आपको एग्जाम्पल में बताती हूँ। द क्या होता है, we use the in front of all nouns, it does not matter whether the nouns are singular, plural, countable और uncountable. Describe someone और समथिंग स्पेसिफिक और यूनिक। तो द का कहाँ पे यूज होता है, नाउन्स के आगे, तब मैटर नहीं करता है कि नाउन सिंगुलर है, प्लूरल है, काउंटेबल है या अनकाउंटेबल। लेकिन जब हम किसी चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हैं जो कि स्पेसिफिक है, यूनिक है, वो एक ही है, तब हम यूज़ करेंगे द। जैसे कि द स्काई इज ब्लू, ठीक है, द अर्थ इज राउंड। तो ये चीज़ आपको बस याद रखनी है। अब मैं आपको थोड़े से एग्जांपल्स दिखाती हूँ। इज अ कैट, अब यहाँ पे ए कैट क्यों बोला है, क्योंकि एक है और सिंगुलर है और क्या है, कॉन्सोनेंट वाली साउंड है। She is a good girl, please give me a slice of bread, please take me a piece of cake, please bring us a spoon of sugar, I am looking for an hour. यही चीज़ है जो मैं आपको समझा रही थी कि यहाँ पे एन क्यों बोलते हैं, क्योंकि एच साइलेंट होता है तो उसको हम स्किप कर देते हैं, तो उसका नेक्स्ट वर्ड देखा जाता है यानी कि O, and O is a vowel, तो इसीलिए an hour of your time आएगा। Can I have a taste of your cake, she is a baby cat.
An apple fell off the table, ठीक है, ऑफ अ टेबल नहीं बोलेंगे क्योंकि हम एक स्पेसिफिक टेबल के बारे में बात कर रहे हैं, वो टेबल उस टाइम के लिए यूनिक है, तो द टेबल आएगा। The cat is on the table, ठीक है। तो ये इस तरीके से आई होप आपको थोड़े से डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। एक बार ये भी examples देखिए, जैसे friends the school is close today, तो स्कूल के एक स्पेसिफिक स्कूल के बारे में यहाँ पे बात करें। Please take me a piece of cake. अब A An और देखिए एन यहाँ पे आगे वोवल के आगे, ए और एन का सेम फंक्शन, बस वोवल और कॉन्सोनेंट की बात आपको ध्यान में रखनी है। और जब कोई चीज़ यूनिक या स्पेसिफिक है, ठीक है, और ये नहीं देखना है सिंगुलर प्लूरल कुछ भी, काउंटेबल अनकाउंटेबल, तो दा का यूज़ होगा वहाँ पे। एक फ्रेंड्स मैंने अपनी वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने ये ज़रूर डाला है कि द कब बोलते हैं और दी कब बोलते हैं, आप जाके एक बार उसको देख लेना, नहीं तो मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ फ्रेंड्स। अगर आगे वाला वर्ड जैसे कि ये द स्कूल है, कॉन्सोनेंट है तो द स्कूल बोलेंगे, और अगर यही स्कूल की जगह अर्थ होता तो दी अर्थ बोलते। तो यही डिफरेंस है फ्रेंड्स, हम द और दी कब बोलते हैं। आई होप आपको दोनों ही बातें क्लियर हो गई होंगी इस वीडियो में। So please subscribe my channel, it's free of cost, and wait for the new videos to come.